दीपावली के पर्व पर हर घर खुशियों से भरा और रोशनी से सजा धजा नजर आता है, लेकिन कुछ किस्मत के मारे लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें ना खुशियां नसीब होती हैं और ना ही रोशनी। इस बात के मद्देनजर पूर्व राज्य क्रीड़ा मंत्री संजय देशमुख बीते 14 साल से शहर के पाथरवट समाज के साथ मिलकर दिवाली मनाने की अपनी अनूठी परंपरा को निभाते आ रहे हैं। इस साल भी संजय देशमुख ने अपने मित्र मंडल के साथ नए बस स्टैंड परिसर में पहुंचकर इन खाना बदोश लोगों के साथ दीपावली मनाकर एक बार फिर सामाजिक सद्भाव की काबिले तारीफ मिसाल कायम की है। मालूम हो कि पाथरवट नाम से परिचित यह खाना बदोश लोग बेहद हुनरमंद है। वो अपनी कारीगरी से पत्थर को छेनी हथौड़े से तराश कर मूर्तियां बनाते हैं। दिग्रस में वे झोपड़ीनुमा घरों में जीवन बसर कर रहे हैं। ऐसे में इन लोगों से मिलकर उनके साथ दिवाली के अल्पोहार ग्रहण कर संजय देशमुख और उनके समर्थकों ने उनकी दिवाली को यादगार बना दिया। इसी तरह संजय देशमुख ने शहर के नए बस स्टैंड पर अपनी विभिन्न प्रलंबित मांगों को लेकर धरना दे रहे एसटी कर्मचारियों से मिलकर उनकी मांगों का समर्थन किया। इस दौरान कर्मचारियों को दिवाली की शुभेच्छा भी उन्होंने दी। इस मौके पर संजय भाऊ मित्र मंडल के कार्यकर्ता और पत्रकार प्रमुखता से उपस्थित थे। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।